Hello everyone and welcome to this video. So this video is all about FAQ, frequently asked question. तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है CUET से रिलेटेड जो कि स्टूडेंट्स बार बार मतलब बार बार कमेंट्स कर रहे हैं, मेरे को मैसेज कर रहे हैं, या फिर हर जगह ही आपको स्टूडेंट्स को ये वाली प्रॉब्लम फेस हो रही है। बाकी अगर आपको कुछ नए तरह का डाउट आ रहा है, नई तरह की कोई प्रॉब्लम है, तो आप उसको कमेंट बॉक्स में या फिर मेरे को Instagram पर मैसेज कर सकते हैं। उस क्वेश्चन को हम अपना नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। बाकी मैं आपको पर्सनली रिप्लाई तो आपका हाथों हाथ ही कर दूंगा। देखो, सबसे पहले जो बच्चों का डाउट आ रहा है वो आप सबसे बड़ा डाउट ये आ रहा है कि are there any specific eligibility criteria for each course or program offered under CUET UG 2024। Means students पूछ रहे हैं कि जो हर एक कोर्सेज और हर एक आपका जो प्रोग्राम है उसके लिए क्या अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है या फिर सबका सेम ही है। देखो, यहाँ पर जो सबसे बड़ा चीज आती है वो आपकी आती है यूनिवर्सिटीज। किस यूनिवर्सिटी में आप अपना एडमिशन ले रहे हो, किस कॉलेज में आप जा रहे हो, वहां पर डिपेंड करता है कि उस यूनिवर्सिटी उस कॉलेज ने आपका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा हुआ है, वही आपको फुलफिल होना चाहिए। और हाँ, हर एक कोर्स के लिए आपका क्या होता है, हर अलग अलग आपका क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। किसी में आपको कुछ वैसे मार्क्स का तो ज़्यादातर नहीं है यूनिवर्सिटीज़ में, बट फिर भी आप यूनिवर्सिटीज़ पर डिपेंड करता है कि वो क्या क्या चीज़ें मांग रही है, कितने परसेंटेज वो मिनिमम मार्क्स मांग रहे हैं ट्वेल्थ में, या फिर आपको साथ साथ मतलब कौन कौन से कोर्स का वो कॉम्बिनेशन मांग रहे हैं। वो मान लो आप साइंस बी एस सी ऑनर्स करना चाहते हैं या फिर बी एस सी प्रोग्राम करना चाहते हैं, तो वहाँ पर फिजिक्स फिजिक्स के मार्क्स काउंट होंगे, सिर्फ केमिस्ट्री केमिस्ट्री के होंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तीनों के होंगे। वो आप चेकआउट कर सकते हो उन उन यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट पर जाकर। बाकी अगर आपको वीडियो देखनी है, मैंने हर यूनिवर्सिटी टॉप फाइव यूनिवर्सिटीज़ कौन सी है, साथ साथ उनमें जो एडमिशन प्रोसेस रहता है, कौन कौन से सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन वो मांगते हैं, उनकी वीडियो मैंने बना रखी है, वो आप प्ले लिस्ट में जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो सबसे बड़ा डाउट तो स्टूडेंट्स का ये आ रहा था। सेकंड जो क्वेश्चन आ रहा है वो ये आ रहा है, how do I choose the right course for the under UG studies after CUET 2024? Means एक तरीके से form फिलअप करते टाइम आपके पास बेस्ट कॉम्बिनेशन कौन सा रहने वाला है। तो देखो, यहाँ पर आपको बेसिक बेसिकली ती, दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो आपके पास ट्वेल्थ क्लास में कौन से सब्जेक्ट थे। फॉर एग्जाम्पल आप साइंस स्ट्रीम में थे, आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स था, या फिर आप कॉमर्स में थे, आपके पास अकाउंटेंसी और इकोनॉमिक्स ये वाले सब्जेक्ट थे। अगर आप आर्ट्स में थे, इको हिस्ट्री आपके पास ये सब्जेक्ट थे। तो बेटर ऑप्शन तो यही रहता है कि आप जिस सब, जो सब्जेक्ट पढ़ के आए हो उन्हीं उन्हीं सब्जेक्ट्स में आप आगे क्या करो, यूजी अपना जो कोर्स करना चाहते हो वो करो। अगर आप चेंज करना चाहते हो तो आप चेंज कर सकते हो, ऐसा उसमें कोई ऐसे नहीं होता कि आप अगर साइंस में हो तो आप कॉमर्स के कोर्सेज नहीं ले सकते, या फिर अगर आप कॉमर्स में हो तो आर्ट्स के कोर्सेज नहीं नहीं ले सकते। बट हाँ, ऐसा जरूर होता है कि जो कॉमर्स के स्टूडेंट्स होते हैं, आर्ट्स के स्टूडेंट्स होते हैं, वो अपने साइंस के जो सब्जेक्ट्स होते हैं उनमें काफ़ी सब्जेक्ट्स में क्या एलिजिबल नहीं होते कि वो कोर्सेज नहीं ले सकते। बट जो साइंस का एक स्टूडेंट्स होता है वो तो साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स तीनों के ही ले सकता है। बट आपको जो चीज़ों का ध्यान रखना है, सबसे पहले आपके जो ट्वेल्थ क्लास में कौन से सब्जेक्ट थे वो, सेकंड सेकंड आपको ध्यान रखना है आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में। फॉर एग्जांपल आप बनना चाहते हो, आप इसरो में साइंटिस्ट बनना चाहते हो, या फिर आप आगे चल के पीएचडी करना चाहते हो किसी रिसर्च फील्ड में, प्लाज्मा में, या किसी भी चीज़ में आप करना चाहते हो, एटॉमिक में, या फिर आप मतलब कॉमर्स फील्ड से हो तो आप सीए बनना चाहते हो, आप फाइनेंशियल एनालिस्ट बनना चाहते हो, या कोई भी चीज़ बनना चाहते हो, आप आर्ट्स में हो, आप यूपीएससी करना चाहते हो, आप कोई मतलब किसी उसमें पीएचडी थीसिस लिखना चाहते हो, तो आप अपना इंटरेस्ट देखो, मेरा इंटरेस्ट किस चीज़ में, उस हिसाब से आपके कौन कौन से आपको कोर्सेज रिक्वायर्ड होंगे, वो आप अपना कोर्सेज फिल करो। थर्ड आपकी चीज़ आती है आपके करियर गोल्स। करियर गोल्स मतलब आप करियर में क्या करना चाहते हो, आप कौन सी जॉब लेना चाहते हो, आप बिजनेस करना चाहते हो, आप पीएचडी करना चाहते हो, आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हो, आप गवर्नमेंट जॉब में जाना चाहते हो, तो वो चीज़ करने के लिए आपको कौन से सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट रहेगी आगे तक, वो आप अपने कोर्स चूज करो। बाकी देखो अगर आप यूजी का एग्जाम दे रहे हो तो आपको डाउट्स तो रहेंगे, बट वो डाउट्स आपके सबसे ज़्यादा कहाँ क्लियर होंगे। फर्स्ट तो आप क्या करो, आप गूगल या फिर यूट्यूब से चेकआउट कर सकते हो, बस ये सेकंड ऑप्शन रखो, बट फिर भी यूट्यूब और गूगल सेकंड ऑप्शन रखो, यहाँ पर आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, बट आपको थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा। फर्स्ट जो चीज़ रखो, फर्स्ट चीज़ आप रखो, जो चीज़ जो आप बनना चाहते हो या फिर जिस चीज़ में आप कुछ भी करना चाहते हो, जिस यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हो, वहाँ पर आपका कोई भी अगर कॉन्टैक्ट हो सकता है, वहाँ पर भैया दीदी अंकल या जो भी आप मिल सकते हैं, उनसे अगर आप बात कर सकते हो तो कर लो। बाकी मतलब कि आप मेरे से भी बात कर सकते हो, मेरा जो आपका जीमेल आईडी या फिर जो आपका Instagram आईडी वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगी, आप मेरे को भी पर्सनली मैसेज कर सकते हो, कॉल कर सकते हो। मैं आपको मतलब कोई से भी रिलेटेड अगर आपका डाउट आता है, मैं खुद ही दिल्ली यूनिवर्सिटी में एमएससी फिजिक्स के किरोड़ीमल कॉलेज है मेरा दिल्ली यूनिवर्सिटी में, और उससे रिलेटेड अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी से रिलेटेड आपका कोई डाउट आता है, एडमिशन प्रोसेस या कोई भी यूनिवर्सिटी से आपका डाउट आता है, वो हम वहाँ पर आपका डाउट क्लियर कर देंगे। ये आपका क्वेश्चन आता है। साथ आपकी जो एकेडमिक स्ट्रेंथ है उसका भी आपको ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल आप, आपका साइंस बैकग्राउंड तो है, बट आपको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बस ले दे के ही पास हुए आप ट्वेल्थ में, आपको अभी रिजल्ट आई आ भी जाएगा और साथ आपको पता भी आपको कितने पढ़ने वाले हो, तो उस चीज़ का भी ध्यान रखो। ऐसे नहीं कि बस हवा हवा में या फिर किसी के कहने पर आप साइंस में लेके चलो या कॉमर्स में लेके चलो, तो आप अपनी एकेडमिक स्ट्रेंथ भी देखो आप कितना कर सकते हो, क्योंकि देखो ट्वेल्थ तक की पढ़ाई एक अलग होती है, जब आप यूजी में पहुंच जाते हो तो आपके पास बहुत ज़्यादा मतलब कि अलग अलग बर्डन भी आ जाता है, सोसाइटीज़ होती है, आपको करियर का भी काम करना है, साथ साथ आप एक अलग शहर में जाओगे तो बहुत चीज़ें जुड़ जाती है। तो आप ध्यान रखो कि आप कितना पढ़ सकते हो, उस हिसाब से अपने कोर्सेज चूज करो। ऐसे नहीं कि वो अच्छा कोर्स मिल रहा है और उसके अच्छा पैकेज मिलता है तो बस मैं वो ले लूँ, ऐसा नहीं है। आप अपने लेवल का भी चीज़ें चेकआउट रखो। ये एक डाउट आता है। नेक्स्ट एक जो बच्चों का फ्रिक्वेंटली FAQ है वो आता है, where can I check the list of courses available in CUET UG। देखो CUET की जो वेबसाइट है, मैं लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो कि कौन कौन से कोर्सेज आपके क्या हैं अवेलेबल हैं। बाकी मैं यहाँ पर पूरी एक लिस्ट लगा दूंगा, ये डोमेन सब्जेक्ट्स है, इन सब में आप क्या कर सकते हो, कुछ ना कुछ कोर्स कर सकते हो। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट आता है does every university college offer the same course under CUET। क्या हर एक कॉलेज और हर एक जो यूनिवर्सिटीज़ है वो सेम कोर्स ऑफर करता है? तो ऐसा नहीं है, हर एक कॉलेज के अलग अलग आपकी क्या है, आपके अलग अलग कोर्सेज आते हैं। कुछ कुछ कोर्स, कुछ यूनिवर्सिटीज़ में आपको आपके सारे कोर्सेज मिल जाएंगे, कुछ यूनिवर्सिटीज़ में आपको कुछ कोर्सेज नहीं मिलेंगे, कुछ यूनिवर्सिटीज़ में आपको क्या मिल जाएगा, जो कोर्सेज यहाँ पर नहीं थे वो मिल जाएंगे, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं मिलेगी। वो आप कहाँ से चेकआउट करोगे, वो आप यूनिवर्सिटीज़ की जो वेबसाइट्स हैं उन पर जाके चेकआउट करेंगे। बाकी जो टॉप फाइव यूनिवर्सिटीज़ हैं जो मैंने वीडियो बनाई थी वो आप चेकआउट कर सकते हो, उनमें मैंने सब कुछ बताया हुआ है कि कौन कौन से कोर्सेज वहां पर अवेलेबल है और कौन कौन से कोर्सेज वहां पर के आपके टॉप फाइव मतलब टॉप फाइव कोर्सेज भी साथ साथ ही साथ आते हैं, तो वो वीडियो आप चेकआउट कर सकते हैं। ये आपके कुछ डाउट आते थे और कोई डाउट तो नहीं ना? अभी तो ये आपके डाउट आते हैं चार पांच क्वेश्चन। अगर अभी भी आपका कोई डाउट आता है तो आपको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैं वहां पर आपको रिप्लाई भी कर दूंगा। साथ साथ एक नई वीडियो भी हम बना देंगे जो आपके आपके FAQ frequently asked question रहते हैं वो। बाकी आपकी I hope आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। बाकी जो आपके लिए हेल्पफुल और जो आपके लिए मतलब एक रिक्वायर्ड कंटेंट है वो सब मैंने वीडियो वीडियोज़ के फॉर्म में, वीडियो सबके फॉर्म में अपलोड कर रखा है चैनल पर। वीडियोज़ में जा सेक्शन में जाके चेकआउट कर लेना। साथ साथ प्ले बनी हुई है CUET UG 2024, वहाँ से चेकआउट कर लेना। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की सब रिविजन वीडियो सब कुछ चैनल पर अपलोडेड है, फ्रीली आपके लिए सारा कंटेंट अवेलेबल है। एक एक फ्रेश और साथ साथ बोले एक करेक्ट इन्फॉर्मेशन, एक परफेक्ट कंटेंट आपके लिए अवेलेबल है, तो आप वहां से चेकआउट कर लेना। बाकी ये वीडियो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर देना एंड ये यस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर कर देना। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।